माध्य परदेश के भुपाल जिले में उपनिरिक्षक केलाज डांगी को 10,000 रुपे की रिश्वत लेते लोकायोक्तो पुलिस ने पकड़ा जिले के महश्वर थाने की ककरदा पुलिस चोकी प्रभारी है फरियादी कनहिया लाज जिराती आशापूर ने इंदोर लोकायोक्तो पुलिस को शिकायत की थी आरोपी उपनिरिक्षक अग्यात वाहन से एक्सिडेंट की रिपोर्ट को वाहन का पता लगने पर कारिवाही रिपोर्ट के लिए 20,000 की रिश्वत मांग रहे थे खरगौन से अजे तिवारी की रिपोर्ट रिष्वत मांगा जाना पाया गया था उसी आधार पर प्रक्रण कायम करके आज दिनांको ट्रैप दल का गठन किया गया और जो थाना महेश्वर की चोकी है काकरदा उनके प्रभारी है केलास दांगी उनको 10,000 रुपे की रिष्वत लेते हुए रंगे हाथो पकड़ा गय उसका दो तारिक को काकरदा चोकी छेतर में एक्सिरेंट हुआ था जिसमें उसको एमबाइच रिफर किया गया था जहां उसकी जो है मर्ग कायमी हुई और उसकी मर्ग इंटिमेशन के बाद 10 तारिक को जो है इनको कायमी के लिए सूचना मिल गई थी तो इनने जो है उसको अग्याद पे जो कायमी की उसको नामजद कायमी करने के लिए आवेदक से डील कर रहे थे और जब इनकी डील हुई तो उसमें जो है जो है दस एयार रूपे लेना आज तय हुआ था अभी 10.000 रूपे लेते हुए थाना परिसर के बाहर से इनको यह तो विवेचना का विसा है, अभी तो हमने इन पे जो है ट्रैप की कारवाई की है, अब रस्टाचार निवाराजी नियम की धारा साथ की अंतरगर वाकी विवेचना करेंगे तो उसमें चीजे आएंगी। के सर लगातार पूलिस प्रशाषन को सोच चबी बनाने के निर्देश होने के बावजुत इस तरह के प्रकंट सामने आते हैं, इसको लेके आप क्या गए? नहीं, यह सब तो पॉलिसी मेंटर हैं, यह तो हमारे पास सिकायते आती हैं, तो हम सिकायतों के आधार पर कारवाई हैं करते हैं, और यह पुलिस प्रसाथ हम नहीं सभी विवागों पर कारवाई कर रही हैं, भी कुछ दिन पहली हमने MPB में एक्जिकेटर इंजिनियर झाल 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